So hello guys, welcome back to our channel. And आज की वीडियो थोड़ी सी डिफरेंट होने वाली है। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को एक बहुत ही कमाल की वेबसाइट बताने वाला हूं, जहां पर जाकर आप लोग अपनी वीडियोस को बहुत ही अच्छे तरीके से एडिट कर सकते हो। स्पेशली ये वेबसाइट उन लोगों के लिए ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है जो लोग वॉइस ओवर चैनल चलाते हैं, मतलब जो लोग फेस कैम वीडियोज़ को नहीं बनाते हैं उन लोग को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है एक एक क्लिप को ढूंढना और फिर उसमें फ़ोटोज़ ऐड करना, क्योंकि वो लोग वॉइस ओवर कर रहे हैं। तो यहाँ पर ये जो वेबसाइट है इस चीज़ के लिए बहुत ही ज़्यादा आपका टाइम बचाने वाली है, मतलब आपका जो घंटों का काम है वो ये वाली वेबसाइट आपको मिनटों में करके दे देगी। साथ ही में जो आपकी वीडियोस का लेवल है उसको भी बढ़ा देगी। तो अब बिना टाइम वेस्ट करे करते हैं इस वीडियो को शुरू। एंड अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दबा देना। तो अब चलते हैं वीडियो की तरफ। अब क्योंकि ये एक वेबसाइट है तो आपको कोई भी एक ब्राउज़र को ओपन करना है एंड सर्च करना है flex clip video maker. और चाहो तो आप लोग वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी जा सकते हो, इस वेबसाइट का लिंक आपको वहाँ पे भी देखने को मिल जाएगा। वेबसाइट का यहाँ पे आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा और टॉप राइट साइड में आपको साइन अप या लॉगिन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो आप लोग साइन अप कर सकते हो या लॉगिन कर सकते हो। अब इस वाली वेबसाइट में जो यहाँ पे एंड यहाँ पे जो सबसे अच्छी बात है वो ये है कि आपको यहाँ पे कोई एप्लीकेशन डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। तो मतलब अगर आपके पास में स्टोरेज का इशू है तो आपको कोई एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं करनी, सिंपल आपको वेबसाइट पर आना है और वीडियोस को एडिट करना है। बट ये वेबसाइट पूरे तरीके से फ्री नहीं है, आपको यहाँ पे कुछ प्लान्स को परचेज़ करना पड़ता है। लेकिन अगर आप लोग स्टार्टिंग में थोड़ा फ्री में भी देखना चाहते हो तो आपको बहुत कम फीचर्स मिलते हैं, बट आप लोग यूज़ कर सकते हो। एंड मैं जो यूज़ कर रहा था वो था इसका बिजनेस प्लान, जो कि इसका टॉप प्लान है। एंड आप में से दस लोगों को इसका बिजनेस प्लान बिल्कुल फ्री मिलने वाला है। तो आपको सिंपल दो स्टेप्स को करना है, एक आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, दूसरी चीज़ आपको एक कमेंट कर देना है अपनी Email ID के साथ में। तो वो जो Email ID होगी उससे आपको इस वाली वेबसाइट के ऊपर लॉगिन कर देना है। लॉगिन करने के बाद आप लोग चेक करोगे तो आपको इसका जो बिजनेस प्लान होगा वो एक्टिवेटेड मिलेगा। एंड यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, create by templates and start from scratch. अगर क्रिएट बाय टेम्पलेट पे जाएंगे तो आपको काफ़ी सारे टेम्पलेट्स देखने को मिल जाएंगे। तो अगर आपका वॉइस ओवर चैनल है आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहने वाला है ये वाला ऑप्शन। एंड नेक्स्ट ऑप्शन है स्टार्ट फ्रॉम स्क्रैच। तो जैसे कि आप लोग फिल्मोरा या फिर एडोबी प्रीमियर प्रो के ऊपर अपनी वीडियोस को एडिट करते हो या किसी और सॉफ्टवेयर पर एडिट करते हो, सेम उसी तरीके से यहाँ पे भी आप लोग वीडियोस को एडिट कर सकते हो। एंड थोड़ा स्क्रॉल करते हैं तो आप लोग देख सकते हो कि ये वाली जो वेबसाइट है काफ़ी ज़्यादा ट्रस्टेड है एंड आप लोग इस पर ईजिली ट्रस्ट कर सकते हो। एंड थोड़ा सा और स्क्रॉल करेंगे तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे काफ़ी सारे आपको टेम्पलेट देखने को मिल जाते हैं। तो अभी हम लोग टेम्पलेट्स के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है मोर टेम्पलेट्स का। तो यहाँ पे जैसे ही हम लोग आएंगे आपके सामने काफ़ी सारे टेम्पलेट्स आ जाएंगे हर कैटेगरी के। तो आप लोग अपनी कैटेगरी सेलेक्ट कर सकते हो। आपका टेक चैनल है, आपको अपनी वीडियोस के लिए इंट्रो आउट्रो बनाना है। और यहाँ पे आपको एक मोस्ट पॉपुलर की कैटेगरी मिल जाती है, प्रोमो सेल्स की, लाइफस्टाइल और भी काफ़ी सारे। मतलब यहाँ पे आपका चैनल किसी भी कैटेगरी का हो या फिर आप लोग यूट्यूब के अलावा कहीं और पे भी वीडियोस बनाते हो, आपको बहुत अच्छे अच्छे यहाँ पे टेम्पलेट देखने को मिल जाते हैं। एंड अगर आप लोगों को इसमें से कोई भी एक टेम्पलेट को देखना है, उसका प्रीव्यू देखना है, तो आप लोग सिंपल उसके ऊपर अपने माउस के कर्सर को रख दोगे, आपके सामने उसका प्रीव्यू आ जाएगा कि ये टेम्पलेट कैसा है। बाकी अगर आप इसको कस्टमाइज़ करना चाहते हो तो आप लोग इस पर कस्टमाइज़ के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा। एंड अब इसको आप अपने तरीके से कस्टमाइज़ कर सकते हो, अपना चैनल का लोगो लगा सकते हो, चैनल का नाम लिख सकते हो, वेबसाइट का नाम लिख सकते हो, या फिर आप कोई इमेज इसमें डालना चाहते हो वो कर सकते हो। मतलब काफ़ी सारे कस्टमाइजेशन के आपको ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। एंड लेफ्ट साइड में देखेंगे तो यहाँ पे आपको वापस से वही सारे टेम्पलेट देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद में आपको ऑप्शन मिलता है मीडिया का, वहाँ से आप कोई वीडियोज़ ऐड कर सकते हो, फ़ोटोज़ ऐड कर सकते हो। देन आपको ऑप्शन मिलता है टेक्स्ट का, उसके बाद में वीडियो ऐड कर सकते हो आप लोग इसी वेबसाइट से। एंड इसके बाद म्यूज़िक ऐड कर सकते हो या फिर आप लोग चाहो एलिमेंट्स ऐड कर सकते हो। एलिमेंट्स में आपको काफ़ी सारी अच्छी चीज़ें देखने, जैसे कि आप लोग ये यूट्यूब का लोगो लगा सकते हो एंड एनिमेशन भी आप लोग यहीं पे देख सकते हो आपको किस टाइप का एनिमेशन देखने को मिलेगा। साथ ही में यहाँ पे लाइक बटन भी है, सब्सक्राइब वाला बटन भी है, तो ये सारी चीज़ें आप लोग यहाँ पे लगा सकते हो। इनके साइज़ को छोटा बड़ा कर सकते हो एंड इनको एडजस्ट भी कर सकते हो, आपको कहाँ पर इनको रखना है आप लोग वो सब कर सकते हो, रोटेट वगैरह भी कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं कुछ टेक्स्ट के बारे में। आ, अगर आपको अपने चैनल का इंट्रो बनाना है तो उसमें आपको अपने चैनल का नाम डालना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे टेक्स्ट के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, आपको किसी को भी एक को सिलेक्ट कर लेना है। एंड यहाँ पे आप देखोगे कुछ एनिमेशन आपको इस टाइप से देखने को मिल जाएगा, सबके अलग अलग एनिमेशन है। तो सबसे पहले हम लोग ये लोगो को नीचे कर लेते हैं, थोड़ा एडजस्ट कर लेते हैं। इसके बाद में हम लोग यहाँ पे अपने चैनल का नाम वगैरह डाल सकते हैं, या फिर आप अपनी चाहो तो वेबसाइट डाल सकते हो, इंस्टाग्राम हैंडल डाल सकते हो, फेसबुक वगैरह, ये सारी चीज़ें आप लोग यहाँ पे लिख सकते हो। तो कुछ भी टाइप करने के लिए आपको डबल क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे मैं अपने चैनल का नाम डाल देता हूँ एंड ओके कर देते हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे कि अब यहाँ पे मेरा चैनल का नाम आ गया है एंड अब इसका साइज़ भी मैं छोटा बड़ा कर सकता हूँ अपने हिसाब से। एंड नीचे चाहो तो आप लोग यहाँ पे अपनी वेबसाइट डाल सकते हो या फिर आप अपना इंट्रो आउट्रो जो भी आप लिखना चाहो वो लिख सकते हो। एंड अब बात कर लेते हैं लोगों के बारे में, तो आपको उसके ऊपर डबल क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे आप देखोगे आपके सामने काफ़ी सारे फ़ोटोज़ आएंगे, तो आप किसी भी फोल्डर में जा सकते हो और वहाँ से अपना जो लोगो है उसको इसके ऊपर लगा सकते हो। तो यहाँ पे लोगो आपके सामने कुछ इस टाइप से देखने को मिल जाएगा। एंड आप लोग चाहो तो इसे दोबारा से चेंज भी कर सकते हो। तो ये सारे कस्टमाइज़ के ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं एक टेम्पलेट के अंदर। एंड अगर आप लोग टॉप पर देखोगे तो आपको यहाँ पे साइज़ और बाकी इसके जो फॉन्ट वगैरह, फॉन्ट स्टाइल है, या फिर इसको बोल्ड इटैलिक करना चाहो या फिर आप इसमें कलर देना चाहो, एंड यहाँ पे आप लोग इसके बैकग्राउंड में कलर दे सकते हो। तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे कस्टमाइज़ के ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं जो कि आप लोग यहाँ पे ईजिली कर सकते हो। एंड आप लोग चाहो तो यहाँ से और इस टेम्पलेट को बड़ा कर सकते हो, बाकी के दूसरे टेम्पलेट भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने अपने अकाउंट को कर लिया है लॉगिन। एंड लॉगिन करने के बाद आप देखोगे आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस खुल जाएगा। सबसे टॉप पर आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पे माई प्रोजेक्ट। यहाँ पर आपको वो सारी वीडियोस मिल जाएंगी जो आप लोग एडिट कर रहे थे लास्ट टाइम या आप एडिट कर चुके थे।
और अगर आप लोग चाहो तो इन वीडियोस को दोबारा से एडिट कर सकते हो यहीं से। लेफ्ट साइड की बात करेंगे तो यहाँ पे आपको स्टार्ट फ्रॉम स्क्रैच देखने को मिल जाएगा, होम मेन्यू मिल जाएगा, माई प्रोजेक्ट है, उसके बाद में फेवरेट्स है, उसके बाद में स्टॉक वीडियो है। यहाँ पे आपको काफ़ी सारी वीडियोस मिल जाएंगी इसी वेबसाइट से जो आप अपनी वीडियोस में ऐड कर सकते हो। तो टेम्पलेट्स हम लोग देख चुके हैं कि आपको कैसे कस्टमाइज़ वगैरह करने हैं। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे video edit की। तो यहाँ पे आपको आना है स्टार्ट फ्रॉम स्क्रैच ऑप्शन पर। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, एक है यहाँ पे स्टोरी बोर्ड मोड एंड एक है टाइमलाइन मोड। तो अगर आप लोग पहले ही किसी और सॉफ्टवेयर पर video edit कर चुके हो तो आप लोग को टाइमलाइन मोड आता होगा चलाना, तो वो आपके लिए ज़्यादा इजी रहने वाला है एंड ये काफ़ी सही भी रहता है। तो आप लोग टाइमलाइन मोड के ऊपर आ सकते हो एंड यहाँ पर आने के बाद में आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि कैसे आपको वीडियोस एडिट करनी है या किस तरीके से आपको वीडियोस को ऐड वगैरह करना है। तो यहाँ पर आप लोग ये सारी चीज़ें भी देख सकते हो, बट अगर आप लोग को आता है तो आप लोग यहाँ पे गॉट it कर सकते हो। तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलता है। अब आपको यहाँ पे पहले तो वीडियोस को लाना पड़ेगा, तो आप लोग यहाँ पे स्टॉक मीडिया यानी कि इनकी वेबसाइट से वीडियोस ले सकते हो। लोकल फाइल्स में जाओगे तो आप लोग यहाँ पे अपने पीसी के अंदर जो भी आपने स्टोर करके रखी हैं वीडियोस वगैरह वो सारी आप एक्सेस कर सकते हो। तो यहाँ पे आप लोग वीडियो, फोटो, ऑडियो ले सकते हो स्टॉक मीडिया से। एंड लोकल फाइल्स पे आते हैं तो यहाँ पे आपके सामने फोल्डर्स आ जाएंगे। आप लोग यहाँ से कोई भी एक वीडियो या कोई भी जो भी आपको वीडियोस को एडिट करना है वहाँ पे आके आप लोग वीडियोस को सिलेक्ट कर सकते हो एंड यहाँ पर आप लोग ऐड कर सकते हो। तो फटाफट से हम लोग भी यहाँ पे कुछ वीडियोस को ऐड कर लेते हैं एंड आप लोग को मैं दिखाता हूँ यहाँ पे आपको video editing कैसी देखने को मिलती है और आप लोग किस टाइप की video editing यहाँ पे कर सकते हो। तो यहाँ पे ओपन करने के बाद में आपके सामने यहाँ पे वीडियोस आ जाएंगी। अब आपको इनको ड्रैग करके जो है टाइमलाइन के ऊपर लेके आना होता है, या फिर आप लोग चाहो तो यहाँ पे जो प्लस का ऑप्शन देखने को मिलता है आपको, इसको भी आप लोग सिलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे पहले मैं जल्दी से यहाँ पे वीडियोस लगा देता हूँ, उसके बाद में हम लोग देखते हैं यहाँ पे आपको किस टाइप की video editing देखने को मिलती है। ओके, तो यहाँ पे मैंने सारी वीडियोस को लगा दिया है टाइमलाइन के ऊपर। अब यहाँ पे हम लोग अगर इसके फीचर्स की बात करें तो लेफ्ट साइड में देखेंगे तो आपको वही सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं जो कि आपको टेम्पलेट्स में भी देखने को मिलती हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं टेक्स्ट के बारे में। यहाँ पे हम लोग इंट्रो में कुछ टेक्स्ट वगैरह डाल देते हैं। तो यहाँ पे आप लोग कोई भी एनिमेशन देख सकते हो, जो भी आपको टेक्स्ट अच्छा लगे आप लोग सिलेक्ट कर सकते हो। तो हम लोग यहाँ पे कोई भी एक टेक्स्ट को ले लेते हैं। टेक्स्ट को लेने के बाद में आप लोग इसको ड्रैग कर सकते हो, आपको कहाँ पर उसको लगाना है, मतलब बिल्कुल स्टार्टिंग में चाहिए, थोड़ा सा आगे चाहिए, या फिर आपको ये पूरी वीडियो में चाहिए, तो वो सारी चीज़ें आप लोग नॉर्मल जैसे हम लोग एडिट करते हैं वैसे आप लोग एडिट कर सकते हो। साइज़ आप लोग छोटा बड़ा कर सकते हो उसको, फिर यहाँ पे आप लोग चाहो तो मूव कर सकते हो, जहाँ पे भी आपको लगाना है आप लोग लगा सकते हो। टॉप पे अगर आप लोग ध्यान दोगे तो आपको वापस से वही सारे ऑप्शंस मिलते हैं, फॉन्ट के, बोल्ड, इटैलिक, या फिर आप लोग साइज़ छोटा बड़ा करना चाहो तो वो सारी चीज़ें आप लोग ऊपर से भी कर सकते हो। एंड यहाँ पे हम लोग इसको नीचे लगा देते हैं।
और यहाँ पे हम लोग लिखेंगे सब्सक्राइब। तो जो भी आप लोग लिखना चाहो अपने चैनल का नाम वगैरह वगैरह जो भी आपको लिखना है आपको उसको, उसको लिख देना है और डन कर देना है। एंड आप लोग इसको अपने तरीके से एडजस्ट कर सकते हो। आप लोग इसकी पूरी ड्यूरेशन रख सकते हो, आपको इसे पूरी वीडियो में लगाना है या फिर आपको शॉर्ट टाइम के लिए लगाना है। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे अपने टेक्स्ट को एडिट वगैरह कर सकते हो एंड उसके बाद में आप लोग प्ले करके देख सकते हो। एंड अब बात कर लेते हैं स्प्लिट के बारे में। तो अगर आपको वीडियो को कहीं से स्प्लिट करना है तो आप लोग को वहीं पे अपना कर्सर रखना है। एंड यहाँ पे आप लोग टॉप पर अगर देखोगे तो आपको एक ऑप्शन मिलता है स्प्लिट का, इसको आप क्लिक कर दोगे तो यहाँ से ये जो वीडियो है वो स्प्लिट हो जाएगी। एंड आप लोग चाहो इसको डिलीट कर सकते हो, छोटा बड़ा कर सकते हो या फिर जो भी आप लोग इसको कट करके करना चाहते हो कर सकते हो। तो सिंपली यहाँ पे आप लोग इस तरीके से वीडियोस को कट कर सकते हो और आप लोग किसी एक पार्ट को अगर बार बार रिपीट करना चाहते हो तो कॉपी वगैरह कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो। तो ये सारे ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। एंड आप लोग चाहो तो इसे फिर ड्रैग कर सकते हो, लास्ट में लगा सकते हो, स्टार्टिंग में लगा सकते हो, ये सारी चीज़ें आप लोग नॉर्मली कर सकते हो। एंड अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की। तो यहाँ पे एक आपको ऑप्शन देखने को मिलता है ओवरलेज का। तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ओवरलेज देखने को मिल जाते हैं। आप यहाँ पे कोई भी एक सिलेक्ट कर सकते हो। तो अगर आप बिल्कुल स्टार्टिंग में लगा रहे हो तो आप लोग इस टाइप से लगा सकते हो। आपका इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर का हैंडल आप लोग यहाँ पे लिख सकते हो। एंड चाहो तो आप लोग यहाँ पे ऊपर अपना लोगो भी लगा सकते हो। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे भी देखने को मिल जाती हैं, जो कि आपकी वीडियोस को काफ़ी अच्छा बना देती है। तो ये सारी चीज़ें आप लोग यहाँ पे एडिट कर सकते हो। एंड यहाँ पे जो लिखा हुआ है लेट्स कनेक्ट, इसको भी आप लोग चाहो तो फॉलोअर्स लिख सकते हो या कुछ और लिखना चाहते हो वो लिख सकते हो। तो सिंपली आपको डबल क्लिक कर देना है एंड यहाँ पे आप लोग को जो भी लिखना है आप लोग टाइप कर सकते हो। बाकी आप लोग नीचे इंस्टाग्राम के जगह पे आप लोग इंस्टाग्राम का हैंडल लिखना चाहते हो वो लिख सकते हो। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे आप लोग ईजिली एडिट कर सकते हो। एंड यहाँ पे आप लोग चाहो तो जितने मर्जी उतने ओवरले यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं एक और यूज़ कर लेता हूँ। एंड आप लोग को देखना है कि किस तरीके से एनिमेट होने वाला है, तो आप लोग यहाँ पे प्ले करके देख सकते हो। एंड इसके साथ में यहाँ पे अगर हम लोग आते हैं नीचे एलिमेंट्स पे, तो वापस से ही आपको वही सारे एलिमेंट्स देखने को मिल जाते हैं। लाइक यूट्यूब का लोगो है, यहाँ पे आपको लाइक बटन मिलता है, सब्सक्राइब बटन मिलता है। तो ये सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं, काफ़ी सारे एरोज़ मिल जाते हैं, शेप्स मिल जाते हैं। तो इनको भी आप अपने तरीके से कहीं पे भी एडजस्ट कर सकते हो। एंड प्ले करके देखेंगे तो आप लोग देख सकते हो कि किस तरीके से ये आपको दिखने वाला है। एंड यहाँ पे मेरे सिस्टम में ये थोड़ा सा लैग कर रहा है क्योंकि ये जो मेरा सिस्टम है ये काफ़ी पुराना हो चुका है एंड इसमें अभी कोई ग्राफिक कार्ड वगैरह कुछ भी नहीं है, तो इसलिए यहाँ पे आपको थोड़ा सा लैग देखने को मिल रहा है। बाकी अगर आपके पास में थोड़ा ठीक ठाक सा भी कंप्यूटर है तो आप लोग ईजिली इसको एडिट वगैरह कर सकते हो। एंड अब बात कर लेते हैं बैकग्राउंड ऑप्शन के बारे में। तो यहाँ पे आपको बैकग्राउंड में लगाने के लिए काफ़ी सारी वीडियोस मिल जाती हैं। तो यहाँ पे भी आप लोग चेक कर सकते हो, आपको बहुत सारी वीडियोस मिलती हैं, कोई भी आप सिलेक्ट कर सकते हो।
प्लस का ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, इसके ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे जो वीडियो है वो ऐड हो जाएगी। एंड अगर आपको ये वीडियो लास्ट में नहीं स्टार्टिंग में लगानी है तो आपको इसको यहाँ पे क्लिक कर देना है एंड होल्ड रखना है। होल्ड करते हुए आपको इसको स्टार्टिंग में लेके आ जाना है तो ये स्टार्टिंग में भी लग जाएगी। प्ले करके आप लोग देख सकते हो कि किस तरीके का ये बैकग्राउंड है, आपको पसंद नहीं आता तो आप लोग इसको डिलीट करके दूसरा भी लगा सकते हो। एंड अब बात कर लेते हैं ट्रांजिशन के बारे में। तो जैसे कि हम लोग दो वीडियो क्लिप के बीच में कोई ट्रांजिशन लगाते हैं तो उससे मतलब वीडियो काफ़ी ज़्यादा अच्छी दिखती है। तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे ट्रांजिशन देखने को मिल जाते हैं। एंड अगर आप लोग इस तरीके से देखोगे तो आपको पता चलेगा कि किस तरीके का ट्रांजिशन है। मतलब ट्रांजिशन को अप्लाई करे बिना भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि ये ट्रांजिशन कैसा दिखता है। एंड अगर आपको इसको अप्लाई करना है तो आपको यहाँ पे बस सिंपली इसको ड्रैग करके नीचे ले आना है और दो वीडियो क्लिप के बीच में छोड़ देना है लाके। तो आप लोग इसको इस तरीके से लगा सकते हैं दो वीडियोस के बीच में। एंड फिर प्रीव्यू देखने के लिए आप लोग प्ले कर सकते हो और वीडियो को देख सकते हो कि ये ट्रांजिशन आपको कैसा देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे मैंने काफ़ी सारे ट्रांजिशंस लगा दिए हैं। एंड इसके बाद में हम लोग बात कर लेते हैं वाटर मार्क के बारे में। तो आप लोग यहाँ पे अपने चैनल का नाम दे सकते हो, अगर आपकी वीडियो को किसी ने स्पॉन्सर किया आप लोग उसका नाम दे सकते हो। तो ये सारी चीज़ें आप लोग यहाँ पे वाटर मार्क में ऐड कर सकते हो। यहाँ पे भी आपको काफ़ी सारे फॉन्ट स्टाइल देखने को मिल जाते हैं, तो जो भी आप स्टाइल यूज़ करना चाहो यहाँ पे कर सकते हो। एंड यहाँ पे आप लोग चाहो इसकी ओपेसिटी को चेंज कर सकते हो, साइज़ छोटा बड़ा कर सकते हो, पोजीशन आप लोग सेट कर सकते हो। एंड आप लोग चाहो तो इस वाटर मार्क का कलर भी चेंज कर सकते हो अपने हिसाब से। तो यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। एंड ये काम आप लोग काफ़ी ईजिली कर सकते हो। लाइक अगर आप लोग फेस कैम वीडियोज़ नहीं बनाते हो, आप लोग किसी एक टॉपिक के ऊपर वीडियो बना रहे हो तो आपको उसके लिए कई सारी वीडियोस ढूंढनी पड़ेंगी, इंटरनेट से आपको काफ़ी सारे उसमें इमेजेस ढूँढने पड़ेंगे। तो ये सारी चीज़ों से बचने के लिए आप लोग इस वेबसाइट को यूज़ कर सकते हो। एंड लास्ट ऑप्शन के ऊपर आएंगे तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे एस्पेक्ट रेशियो देखने को मिल जाएंगे। तो अगर आप लोग किसी और प्लेटफॉर्म के लिए वीडियो बना रहे हो तो आप लोग यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। तो जब आपकी वीडियो edit हो जाएगी, आप लोग सब चेक कर लोगे, तो उसके बाद में आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा टॉप राइट साइड पे एक्सपोर्ट का। एक्सपोर्ट कर देना है आपको। यहाँ पे आप 720, 480 या फिर आप लोग 1080p पर इसको आ, सेव कर सकते हो, एक्सपोर्ट कर सकते हो। एंड यहाँ पे आपको एक्सपोर्ट के बाद में ऑप्शन देखने को मिलेगा अगर आप लोग इस टाइप का कुछ एनिमेशन लगाना चाहते हो। बट अगर आप लोग यूट्यूब पर वीडियो डाल रहे हो तो खैर इसको कौन ही यूज़ करेगा, तो खैर इसको ज़्यादा कोई यूज़ करने वाला नहीं है। तो आप लोग यहाँ पे कोई भी क्लिप ना लगाएं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। उसके बाद में आप वीडियो का टाइटल दे सकते हो एंड एक्सपोर्ट कर सकते हो। एक्सपोर्ट करने में इसको थोड़ा सा टाइम लगेगा, अगर आपका सिस्टम थोड़ा सही है तो वो ज़्यादा टाइम नहीं लेगा, बट अगर आपका सिस्टम स्लो है तो काफ़ी ज़्यादा टाइम भी ले सकता है। तो यहाँ पे जो हमारी वीडियो है वो सक्सेसफुली एक्सपोर्ट हो गई है। अब हम देखते हैं कि हमने जो वीडियो edit करी है उसका फाइनल आउटपुट हमें कैसा देखने को मिलता है।
सो गाइज़ यही थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना और अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी दबा देना। तो अब हम मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए स्टे ऑसम, गुड बाय।